من اللغتين في أكثر الكتب.
Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, इस वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स के ऊपर बात करने जा रहा हूं जो प्रोजेक्ट आप लोगों को 50x, 40x से लेकर 100x तक का प्रॉफिट दे सकते हैं। यस my friends, video के स्टार्टिंग में आप लोगों को इसलिए बोल रहा हूं ताकि आप लोग इस वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें ताकि आप लोगों को जितने भी project with complete community support, with complete hype आप लोगों को इस वीडियो में समझा सकूं। विनर्स, अगर आप लोग इस टाइम पर Crypto Market को समझ रहे हैं तो आप लोगों को इतना तो कंफर्म हो चुका होगा कि बुल रन की शुरुआत हो चुकी है। bitcoin हॉल्विंग के बाद जो bitcoin के हॉल्विंग के रिवॉर्ड होते हैं उसका जो करेक्शन मोड है, जिसके बारे में मैं आप लोगों को पिछले डेढ़ महीने से बात कर रहा हूं, वो भी कहीं ना कहीं पर काफी हद तक अब कंफर्म होता हुआ। It means bitcoin halving reward अब अपने प्रॉपर तरीके से करेक्ट मोड में आते हुए, और यही एक सबसे बड़ा पॉइंट है जिस पॉइंट के बाद Crypto Market के अंदर बुल रन की शुरुआत होती है। ऑस्ट्रेलिया साइड से भी bitcoin स्पॉट ईटीएफ की ट्रेडिंग की पॉजिटिव न्यूज आ चुकी है। इथेरियम का ईटीएफ अप्रूव हो चुका है, solana ईटीएफ अप्रूव की रूमर्स भी मार्केट में आ चुके हैं। इस टाइम पर हमारा जो फोकस है वो इन्हीं प्रॉपर न्यूज पर अगर है तो हम लोग डेफिनेटली ये समझ चुके हैं कि Crypto Market में बुल रन की शुरुआत हो चुकी है। इसके अलावा जो इस टाइम पर सबसे बड़ा न्यूज और अपडेट चल रहा है दोस्तों, वो चल रहा है कॉइन बेस की तरफ से। Base chain day by day improve हो रही है, Base Chain के प्रोजेक्ट्स लगातार इंप्रूव हो रहे हैं। आपको याद होगा लगभग दो महीने पहले से मैं आप लोगों को brett कॉइन, degen कॉइन और mog coin के बारे में बता रहा हूं। Brett coin one billion dollar की मार्केट कैप को क्रॉस कर चुका है। अगला जो पॉइंट है वो degen का है। कहीं ना कहीं पर बैकएंड में, degen प्रोजेक्ट के बैकएंड में अगर हम बात करें, विटालिक बुट्रीन जो इथेरियम के को फाउंडर है उनकी सपोर्ट भी है। टॉप मोस्ट जो थर्ड प्रोजेक्ट इस टाइम पर चल रहा है वो mog coin है। Then हम फोर्थ प्रोजेक्ट की बात करें तो Toshi है। अब normie और boge कॉइन के हैक होने के बाद लोगों का Base Chain से जो कॉन्फिडेंस है वो लूज हो रहा है, शायद वेल्स यही चाहती है। दोस्तों इस कॉन्फिडेंस को लूज मत करना, क्योंकि आने वाला एक साल, या तो अब मैं बोलूंगा एक साल भी नहीं, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। तो अल्टीमेटली वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को Base Chain के पांच प्रोजेक्ट का हिंट तो दे दिया है। Brett ऑलरेडी वन बिलियन डॉलर की मार्केट कैप से ऊपर जा चुका है। आइडिया है कि ट्वेंटी बिलियन डॉलर से ज्यादा की मार्केट कैप बनाएगा, ये रूमर भी है और कहीं ना कहीं पर इसके सेंटीमेंट्स भी यही बता रहे हैं। It means brett में अभी 18 से 20 गुना का प्रॉफिट आप इजीली निकाल सकते हो। degen, mog coin, Toshi और इसके साथ साथ boge जो अभी रिसेंटली हैक हुआ है लेकिन दोबारा से रीलॉन्च हो चुका है, प्रॉपर एयर ड्रॉप दे चुका है। boge के अंदर भी एक बहुत बड़ा चांस बन सकता है। और अगले मैं प्रोजेक्ट की बात करूं, normie मेरे हिसाब से अभी बाय मत कीजिएगा, क्योंकि normie में अभी कुछ चीजें कंफर्म नहीं हो पा रही हैं। तो ये तो हो गया Base Chain.
solana chain की अगर आप बात करो तो मैंने आप लोगों को Waffles कॉइन आज से लगभग 10 दिन पहले से बताना शुरू किया है अपने Twitter हैंडल पर, जिस दिन से davinci ने लॉन्च किया था। davinci का ये वेफल जो प्रोजेक्ट है वो पिछले तीन दिन के अंदर लगभग डबल अपनी मार्केट कैप बना चुका है। 14-15 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप पर चल रहा था और आज की रेट में 30 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप बन चुकी है, यानी कि 2x ऑलरेडी हो चुका है। बट अभी भी बाय करने का राइट टाइम है, क्योंकि davinci आप लोग जानते हैं द अर्ली bitcoin अडॉप्टर और you can say जिन्होंने पूरी दुनिया को यूट्यूब की मतलब जरिए bitcoin के बारे में बताया था। सो उन्होंने ओपनली बोला है और इस प्रोजेक्ट के ऊपर मेरा पूरा फोकस है, इसलिए मैं भी आप लोगों को बोल रहा हूं Waffles कॉइन को लूज मत कीजिएगा। इसके अलावा solana बेस्ड मैंने आप लोगों को cheems भी बताया है। तीन महीने से मैं आप लोगों को डॉज कॉइन बेस या dogechain base OMNOM भी बोल रहा हूं। रिसेंटली ब्लू टिक मिल चुका है OMNOM की सप्लाई पर। Mong Coin की मैं बात कर रहा हूं, यूएस कांग्रेसमैन की एक वीडियो जब जो Twitter पे सबसे ज्यादा वायरल हुई है, उसके बाद से Ethereum chain based Mong project जो है उसके अंदर भी एक बहुत बड़ी हाइप बन चुकी है। मोंगूज कॉइन करके बहुत एक वीडियो वायरल हुई, लेकिन वो एग्जैक्टली Mong Coin की बात है। इधर से हैमस्टर कॉम्बैट की न्यूज भी चल रही है, नोट कॉइन की न्यूज भी बहुत टॉप पर चल रही है। रिसेंटली मैंने अभी नोट कॉइन आप स्टेक कैसे कर सकते हैं और कैसे आप लोग मुद्रक्स में नोट कॉइन को स्टेक करके अर्न कर सकते हैं, उससे रिलेटेड वीडियो भी परसों आप लोगों के लिए बना के दी है। इस टाइम पर टैप स्वैप एक अलग से mining जर्नी भी स्टार्ट हो चुकी है, सतोशी कोर ऐप के एयर ड्रॉप भी स्टार्ट हो चुके हैं, कॉलैंड के रिसेंटली एयर ड्रॉप चल रहे हैं। तो बहुत सारी न्यूज है मार्केट के अंदर, बट इस न्यूज से हम लोगों को एग्जैक्टली बेनिफिट क्या उठाना है और कैसे हम लोगों को पता लगेगा कि अल्टीमेटली हमें किन प्रोजेक्ट पर फोकस करना है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आपको याद हो, लगभग आज से लगभग आज से 10 से 11 महीने पहले मैं आप लोगों के साथ bitcoin ऑर्डिनल से रिलेटेड अपडेट्स देना शुरू कर चुका था। सबसे पहले आप लोगों को ordi बताया, फिर sats बताया, फाइनली sats में 1000 sats का कॉम्बिनेशन होकर बाइनेंस ने लिस्ट किया, rats, mubi, dovi. Mubi multi bridge option आ चुका है और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनने वाला है bitcoin ऑर्डिनल का, ध्यान रखिएगा। dovi लिमिटेड सप्लाई का टोकन है, किसी भी टाइम इंप्रूव हो सकता है, किसी भी टाइम एक अच्छा रिटर्न देने के लिए रेडी हो सकता है। इन प्रोजेक्ट्स को ऑर्डिनल के जो स्पेशली प्रोजेक्ट है इनको लूज मत कीजिएगा। इधर जेन crypto इकोसिस्टम का VMPX, VMPX भी मैंने आप लोगों को प्रॉपर रिटर्न के लिए बताया है, बिटगेट ब्राइज भी बताया है, बेबी डोज कॉइन भी बताया है। दोस्तों आने वाले छह महीने से एक साल के अंदर इन सभी प्रोजेक्ट के अंदर आप लोगों को बहुत बड़ी एक इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। बट इस वीडियो की हेल्प से मैं आप लोगों को कुछ ऐसे प्रोजेक्ट बताता हूं जिसके ऊपर प्रेजेंटली फोकस करना बहुत ज्यादा जरूरी बन जाता है, जिसके लिए स्क्रीन आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। हां, उससे पहले bitcoin इनोवेशन का भी दो नए पॉइंट बता देता हूं। bitcoin ऑर्डिनल से शुरुआत हुई थी, देन bitcoin स्टैम्प आया, देन bitcoin एटॉमिकल्स आया।
हो सकता है आप लोगों ने bitcoin स्टैम्प बेस्ड कोई प्रोजेक्ट ना देखा हो, एटॉमिकल बेस्ड प्रोजेक्ट ना देखा हो, क्योंकि ओकेएक्स जब से फाइनली इंडिया से कंप्लीट अपना मतलब बंद हो चुका है, तब से जो वेब थ्री का सबसे बड़ा इनोवेशन ओकेएक्स इस इंडस्ट्री में होने वाला था वो भी इंडियन लेवल पर नहीं हो पा रहा है। बट रिसेंटली अगर आप लोगों ने dog go to the moon project देखा हो, रून्स बेस, उसकी वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है और इंस्टाग्राम पर भी आज से पांच दिन पहले एक रील शेयर की थी dog go to the moon से रिलेटेड और रून्स से रिलेटेड, और उसके बाद से रून्स के प्रोजेक्ट में तूफान सा आ गया दोस्तों। उसके ऊपर बात करते हैं। रिसेंटली अगर मैं bitcoin की लेयर टू की इनोवेशन की एक और स्केलेबिलिटी और ट्रांजैक्शन स्पीड या फिर गैस फी के, अ, मतलब अकॉर्डिंग बताऊं कि bitcoin कैसे स्केलेबल किया जा रहा है, स्टैक्स, स्टैक्स के प्रोजेक्ट भी दोस्तों अब मार्केट में आ चुके हैं। तो ये सभी मिला जुला के आपको इस वीडियो में मैं टॉप के पांच दस प्रोजेक्ट ऐसे बताता हूं, ऑलरेडी Base Chain के बता दिए हैं, solana मैं आपके साथ डिस्कस कर ही रहा हूं रेगुलर, लेकिन इस वीडियो में कुछ खास प्रोजेक्ट बताता हूं जिन प्रोजेक्ट पर आपको फोकस करना है, जो प्रोजेक्ट डेफिनेटली आपको एक अच्छा रिटर्न देने के लिए रेडी हो रहे हैं। बट ध्यान रखिएगा, रिस्क और रिवॉर्ड अब इस मार्केट में प्रॉपर तरीके से आ चुका है, because we know very well we are right now in the bull run starting. अब यहां पर रिस्क भी है, रिवॉर्ड भी है, टोटल स्कैम भी है, सब कुछ आपने रिसर्च खुद करना है, बट नॉलेज के लिए Crypto Marg is always there for you. So चलिए स्टार्ट करते हैं बेहतरीन प्रोजेक्ट इस बुल रन के लिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं bitcoin का जो रून्स आया है dog go to the moon. तो मैं ये डॉग जो रून कॉइन है सबसे पहले इसको ओपन कर लेता हूं और इसकी मार्केट सेक्शन में अगर हम आज की डेट में चलें तो देखिए gate dot I O, BitMart, Bitget, BingX, hot coin ऐसी सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर आ चुका है। और मेरे हिसाब से बायबिट, कुकॉइन, बाइनेंस अभी इसकी टॉप मोस्ट लिस्टिंग होना बाकी है। हो सकता है ये bitcoin का एक ऐसा इनोवेशन है कि आपको बहुत जल्दी कॉइन बेस पर भी लिस्ट होता दिखाई दे। तो ये भी इस टाइम पर आप लोगों के लिए टॉप मोस्ट अपॉर्चुनिटी बन चुका है, टॉप की हंड्रेड crypto असेट्स में आ चुका है। नाइंटी सेवन इस टाइम पर रैंक है, एट नाइन सेवन मिलियन डॉलर की मार्केट कैप बन चुकी है। इजीली टेन बिलियन डॉलर की मार्केट कैप मेरे हिसाब से ये बहुत इजीली बनाने वाला है। अब यहां देखिए रून्स कॉन्ट्रैक्ट है। अब अगर मैं इसके टैग्स में चलता हूं और रून्स का प्रॉपर इकोसिस्टम अगर हम लोग कॉइन मार्केट कैप पर सर्च कर ले तो रून्स में जो सेकंड प्रोजेक्ट बनता है वो बनता है दोस्तों रून्स ब्रिज। अब जब मैं रून्स ब्रिज पर जा रहा हूं तो रून्स ब्रिज पर यहां पर आप मार्केट सेक्शन में जाएं तो रून्स ब्रिज एक इथेरियम बेस्ड प्रोजेक्ट है, नाम से पता लग रहा है, ब्रिज ऑप्शन लेकर आया है, यूनिस्वैप, पॉलोनिक्स और एक्सटी डॉट कॉम एक ऑप्शन है। दोस्तों पहले ही बता रहा हूं रिस्क और रिवॉर्ड पूरे हैं, लेकिन मेरा मतलब एक बहुत बड़ा आप लोगों को न्यूज देने का मन है ताकि मैं आप लोगों के साथ पूरा चीजें शेयर कर सकूं। सेवेंटी फाइव मिलियन की सप्लाई है, इथेरियम चेन का ये प्रोजेक्ट है। अगर मैं रून्स ब्रिज के अबाउट सेक्शन में चल रहा हूं तो यहां पर आप देखिए dives into a rune dApp और ये प्रॉपर एक डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन जो रून्स ब्रिज ने लॉन्च की है, जिसकी वजह से आप लोग प्रॉपर ब्रिज ऑप्शन यूज कर सकते हैं। और ये मेरे हिसाब से bitcoin से लेके इथेरियम के लिए एक काफी बड़ी यूटिलिटी बन सकती है। यहां पर आप देखिए फ्रॉम bitcoin, इथेरियम और जीटा चेन, इन तीनों चेन से अगर हमें ट्रांसफर करना हो तो इथेरियम में हम लोग इजीली ट्रांसफर करके ब्रिज कर सकते हैं अपनी रून्स बेस असेट्स को। तो ये कहीं ना कहीं पर एक प्रॉपर एक अच्छा ब्रिजिंग ऑप्शन जो है वो रून्स को लेकर आया है bitcoin का। तो अल्टीमेटली रून्स ब्रिज ऑप्शन जो है वो मुझे इस टाइम पर बहुत लो मार्केट का लग रहा है, हालांकि इसकी जो वेरीफाई सप्लाई है वो हो चुकी है और अप्रॉक्स थ्री मिलियन डॉलर के आसपास की इसकी मार्केट कैप भी बन चुकी है।
अर्ली स्टेज का प्रोजेक्ट है रून्स ब्रिज, आपको इथेरियम चेन से सिंपली जाकर यूनिस्वैप पर बाय कर लेना है। उसके बाद अगर मैं रून्स में आपको तीसरा प्रोजेक्ट बताऊं वो है दोस्तों वैम, जो हमारी कुछ आपको सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस में भी देखने को मिलने वाला है। ये वैम प्रोजेक्ट अगर मैं मार्केट सेक्शन में चलता हूं तो इस टाइम पर रेडियम आप जानते हैं solana और बीएनबी के स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे है, solana भी है, बीएनबी भी है, मल्टीवर्स भी है और रून्स भी है, चार स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है। तो solana की वजह से रेडियम पर इजीली अवेलेबल है। और अगर हम बात करें गेट डॉट आई ओ पर है, गेट डॉट आई ओ ने bitcoin runes को बहुत जल्दी अडॉप्ट किया है। गेट डॉट आई ओ पर आपको मोस्टली इसके प्रोजेक्ट दिखने वाले हैं। तो वैम ये भी मेरे हिसाब से एक अर्ली अपॉर्चुनिटी बन सकता है, 1580 रैंक पे है, 2.8 मिलियन डॉलर के आसपास इसकी सप्लाई बन चुकी है। इसके अलावा अगर मैं इसी कैटेगरी में देखूं तो यूनिबिट एक प्रोजेक्ट है, ये रहा यूनिबिट, 3420 रैंक पर है। अभी तक इसकी जो सप्लाई है वो ऑफिशियली वेरीफाई नहीं हुई है, लेकिन ये भी मेरे हिसाब से एक लो कैप जेम बन सकता है, रून्स बेस्ड प्रोजेक्ट और इस टाइम पर आर्बिट्रम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पर अवेलेबल है। तो अगर हम मार्केट सेक्शन में चलते हैं तो आप लोग अपने मेटामास्क वॉलेट में आर्बिट्रम चेन को ऐड कर सकते हैं। बट यहां पर आप देखिए डेक्स में ऑप्शन नहीं है, MEXC और बिंजेक्स, मतलब दो ही सेंट्रलाइज एक्सचेंज है जिसके अंदर ये बहुत बड़ा एक रून्स का जो है एक बहुत बड़ा पोटेंशियल बन सकता है। अब आप ये देखिए, 5 दिन पहले इंस्टा पर मैंने आपको रून से रिलेटेड रील डाली और उसके बाद से धमाल देखिए। हालांकि ये धमाल मेरी वजह से नहीं हुआ, अल्टीमेटली एक इतना बड़ा bitcoin का इनोवेशन है कि हम लोगों को ये धमाल देखने को मिलने ही वाला है। तो 7 डेज में आप रिटर्न देख लीजिए एक बार, 126% लोबो प्रोजेक्ट में है, सतोशी नाकामोटो में 68%, 13% R S I Genesis rune project में है, 126% मीम इकोनॉमिक्स मीम में है, डिसेंट्रलाइज रून 31% है, यूनिबिट अभी डाउन है, लेकिन वांको की बात करूं या अनकॉमन गुड्स की बात करूं तो 61% और 72% का गेन लास्ट 7 डेज में है। डॉग रून्स की हम बात करें जहां से शुरुआत हुई है bitcoin रून्स की, वो 38% की राइज अप पे है। रून्स ब्रिज इस टाइम पर लास्ट 7 डेज में 15% डाउन है, वैम 5% अप है। बट ये मेरे हिसाब से एक अर्ली अपॉर्चुनिटी है, पर इसके साथ पूरे रिस्क और रिवॉर्ड जुड़े हुए हैं, क्योंकि इस टाइम पर अगर हम इस मतलब इस सिनेरियो में देखें तो डॉग एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो इस टाइम पर सेफेस्ट असेट साइड में आया है, इसके अलावा कोई भी नहीं। तो ये कंप्लीट रिस्क और रिवॉर्ड है, बट एक bitcoin का नया इनोवेशन है जिस पर मेरे हिसाब से हमें फोकस स्टार्टिंग में कर लेना चाहिए, but it's totally up to you. अब उसके बाद हम बात करें, अब यहां पर crypto मार्केट में ना सीएमसी पे अगर आप लोग जैसे जब हम प्रोजेक्ट्स देखते हैं तो यहां पर जो शो रोज है जैसे 100 है, अगर यहां पर हम लोग 100 से नीचे मतलब 1000 से लेकर 2000 के बीच के कुछ प्रोजेक्ट देखें और उन प्रोजेक्ट के अंदर अगर हमें कुछ पोटेंशियल दिख जाए तो मेरे हिसाब से वो प्रोजेक्ट का पोटेंशियल हम लोग जानकर समझकर काफी अच्छे लेवल पर इजीली बाय कर सकते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं, ये सीएमसी है और सीएमसी के इस टाइम पर हम लोग चलते हैं 1000 के बाद वाले प्रोजेक्ट, जिस लिस्ट में मैं आप लोगों को कुछ ऐसे टोकन बताने वाला हूं, कुछ ऐसे मतलब, अ, कॉइन बताने वाला हूं जो हम लोगों को एक बहुत बड़ा डेफिनेटली रिटर्न देने के लिए रेडी हैं। ओके, सो इस टाइम हम लोग 8th page पे पहुंच चुके हैं और आप लोग देखें अगर हम 800 रैंक के टोकन की बात करें तो 800 रैंक का टोकन आज की डेट में जो ये ADX है, ये ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो 30 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप पर पहुंचा है। ओके, तो मेरा टारगेट है कि मैं आप लोगों को लेकर जाऊं 10 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप से नीचे, लेकिन ऐसे प्रोजेक्ट जिन प्रोजेक्ट के अंदर हाइप है, जैसे मैंने आप लोगों को अभी वीडियो के स्टार्टिंग में Mong Coin बताया। Mong Coin की मेरे हिसाब से कोई बहुत बड़ी अभी मार्केट कैप नहीं बनी है। इसके अलावा आप लोगों ने रिसेंटली कैट कॉइन भी सुना होगा। कैट का एकदम से एक बहुत बड़ा इनोवेशन आ चुका है। एक तो आप लोगों ने सुना होगा कैट सी ए टी, और एक है सी ए टी ई कैटे कॉइन। 986 रैंक का ये प्रोजेक्ट है और इस टाइम पर अगर हम बात करें सिर्फ 17 मिलियन डॉलर की इसकी मार्केट कैप है। जिस हिसाब से बुल रन में हम लोग ऑल्ट कॉइन सीजन समझ रहे हैं और लगभग 2.5 और 2.7 ट्रिलियन की ऑल्ट कॉइन की जो बुलिश रैली देखी जा रही है, इस हिसाब से ये प्रोजेक्ट वो है जो टॉप के 1000 में है, जो हम लोगों को बहुत, बहुत अच्छा ग्रोथ देने के लिए तैयार हो रहे हैं। लेकिन अब हम बात करते हैं 1000 से ऊपर वाले और 1100 के बीच में, यहां पर कुछ ऐसे प्रोजेक्ट जो प्रोजेक्ट के अंदर हम लोग एक अच्छा रिटर्न निकाल सकते हैं। हालांकि देखिए हर प्रोजेक्ट की रिसर्च करना बहुत मुश्किल होता है, ये आप लोग भी जानते हैं, लेकिन हम कुछ प्रोजेक्ट की बात करें जिनके बैकएंड में चाहे आज आप लोग solana chain है, चाहे आप लोग कोई टॉप मोस्ट हाइप है, उसकी बात करें तो ये देखिए एक हजार चौवन रैंक पर यहां पर Mong Coin है, लास्ट 7 डेज में 21% डाउन है और मेरे हिसाब से बुलिश रैली जो है Mong Coin के लिए बहुत बेटर बन सकती है। इसके अलावा हम बात करें बैड आइडिया एआई, बैड ये प्रोजेक्ट एक हजार तिरसठ रैंक पे है, इसके अंदर भी मेरे हिसाब से बहुत अच्छा रिटर्न निकल सकता है आने वाले बुलिश रैली के अंदर। एक हजार इकसठ रैंक का है और फोर्टीन मतलब 14.34 मिलियन डॉलर की इसकी ओवरऑल मार्केट कैप बनी है। उसके बाद हम और नीचे चलते हैं पू प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट की भी बहुत बड़ी हाइप बनी हुई है, 1070 रैंक का ये प्रोजेक्ट है। उसके बाद हम और नीचे थोड़ा सा आए तो ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जो शायद अभी मैंने खुद मतलब इसको रिसर्च नहीं किया होगा, लेकिन यस मुझे लग रहे हैं कि कहीं ना कहीं पर एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट बन सकते हैं। जैसे हम लोग रियल यू नेटवर्क आर आई ओ की बात करें, उसके बाद कास्टा पॉलीगॉन मैटिक का ये प्रोजेक्ट है इसकी बात करें, उसके बाद थोड़ा सा हम और नीचे आए टाइप ए आई प्रोजेक्ट की बात करें, आर्या कॉइन की बात करें, ठीक है, और आप नीचे आओ तो मतलब मेरे हिसाब से हमारा फोकस होना चाहिए 10 मिलियन डॉलर से नीचे की मार्केट कैप है। उसके बाद देखिए किडोशिबी, ये रिसेंटली प्रोजेक्ट solana के ऊपर आया है और अगर मैं इसको यहां पर ओपन करके देखूं तो इसकी मार्केट कैप 11 मिलियन डॉलर की है। अभी भी मेरा मार्केट का मतलब अभी भी मेरा जो टारगेट है ना वो 10 मिलियन से नीचे कि अगर आप मार्केट कैप देखें तो वो एक बहुत बड़ा रिवॉर्ड और उसके साथ साथ रिस्क जितना हम इन्वेस्ट कर रहे हैं वो तो डेफिनेटली है ही। तो रिस्क और रिवॉर्ड इस टाइम पर है, लेकिन अगर हम फोकस करें उन प्रोजेक्ट्स के ऊपर जिनकी मार्केट कैप 10 मिलियन डॉलर से कम है, ये मेरे हिसाब से एक बहुत बड़ा इंपैक्ट डालेगी। जैसे 1183, 1183 रैंक पर ये dogechain बेस का OMNOM, अभी वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया है, 10.25 मिलियन डॉलर की ये मतलब ऑलरेडी इसकी मार्केट कैप बन चुकी है और इसने अपना ऑल टाइम हाई बहुत बेटर लेवल पर अभी बनाया था। उसके बाद से लगातार डाउन है बिकॉज अभी तक हम डॉज कॉइन के अंदर एक हाइप नहीं देख पा रहे हैं, एक, एक रिसेंटली एक मूवमेंट नहीं देख पा रहे हैं। तो जैसे जैसे डॉज कॉइन के अंदर एक रिसेंटली हम लोगों को बड़ा मूवमेंट देखने को मिलेगा, मेरे हिसाब से OMNOM वापसी करेगा और एक बहुत बड़े रिटर्न के लिए डेफिनेटली दोबारा से रेडी होने वाला है। उसके बाद हम बात करें और बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट आपको दिखने वाले हैं। गरी नेटवर्क बहुत ज्यादा डाउन गया है, लेकिन हो सकता है कि ये प्रोजेक्ट भी आपको दोबारा से एक बढ़िया रिटर्न देखता हुआ मिले। इसके बाद मैंने आप लोगों को दो प्रोजेक्ट cheems और बाइट, बाइट Base Chain का है और cheems, cheems के बारे में मैंने आप लोगों को काफी बार बोला है, 1203 रैंक का प्रोजेक्ट है, solana बेस। Twitter पर अगर हम देखा जाए तो एनालिटिक्स की एक बहुत स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है और लगभग 9 मिलियन डॉलर के आसपास इसकी मार्केट कैप है, 1201 रैंक है। इस प्रोजेक्ट के अंदर भी मुझे बहुत बड़ा एक रिटर्न डेफिनेटली दिखाई दे रहा है। इसके बाद हम बात करें और अब और नीचे आइए 10 मिलियन डॉलर से नीचे, जैसे हम 9 मिलियन डॉलर तक पहुंच चुके हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं। तो रिसेंटली हमें यही देखना है कि Twitter पर किन प्रोजेक्ट्स की सबसे ज्यादा हाइप चल रही है, किन प्रोजेक्ट्स के अंदर सबसे ज्यादा बात की जा रही है और उनकी मार्केट कैप अगर हम लोग अर्ली स्टेज में पिक कर सकें तो वो हमारे लिए एक बहुत बड़ा चांस बन जाएगा। ओके, जैसे आप देखिए लवली यूनो फाइनेंस इतने बड़े ग्रो होने के बावजूद भी आज भी 1260 रैंक पे है और ओवरऑल अगर मैं इसकी बात करूं मार्केट कैप आज भी 8.27 मिलियन डॉलर की है। तो कहीं ना कहीं पर लवली यूनो फाइनेंस में आने वाले बुल रन में एक और बहुत बड़ा रिटर्न मेरे हिसाब से देखने को मिलने वाला है। तो ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं। प्लेज ऐप, इसके ऊपर भी मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाई थी, 1275 रैंक का प्रोजेक्ट आज की डेट में बन चुका है, गेमिंग बेस्ड प्रोजेक्ट है, अप्रोक्स 8 मिलियन डॉलर की इसकी मार्केट कैप है। ये भी मेरे हिसाब से काफी अच्छा रिटर्न आप लोगों को आने वाले बुल रन में देने वाला है। तो ऐसे दोस्तों और बहुत प्रोजेक्ट हैं, लगातार ऐसी प्रोजेक्ट्स पे हम लोग बात करेंगे, लेकिन जो मेन प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर डेफिनेटली फोकस कीजिएगा। जैसे मैंने आप लोगों को bitcoin का रून्स बताए, OMNOM, Mong Coin, Cheems Coin, ये वो प्रोजेक्ट है। इवन Waffles, davinci का लेटेस्ट प्रोजेक्ट बहुत बढ़िया रिटर्न देगा दोस्तों, देयर इज नो डाउट। इसके अलावा और बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जो अच्छे रिटर्न के लिए रेडी हैं। वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है ऑलरेडी, तो आने वाली वीडियोस में आप लोगों को डेफिनेटली और नए से नए प्रोजेक्ट शेयर करने की पूरी कोशिश करूंगा। Otherwise please do connect with me on Twitter as well as on Instagram, ताकि आपको सारे latest update time to time मिलते रहें। Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel, but please keep it in mind you are in the highly volatile market, so please do your own research before buying, before starting, before investing in crypto market. Thank you so much.